महरबान कदरदान साहिबान हुजाए सावधान थोड़ी सी इज़त दीजिए बढ़ा कर क्योंकि पेश है एशिया की नंबर दो टीम मेरे जान और कोई और नहीं है बलकि है ये अफगान 2.0 हाँ जी अफगान 2.0 2.0 इसलिए कह रहे हैं क्योंकि साल 2019 में जब वर्ड़कप हुआ था तो अफगानिस्तान एक मैच नहीं जीदे थी वर्ड़कप के तेहास में अफगानिस्तान ने सिर्फ एक मैच स्कॉट्लैंड जीदा था लेकिन अब अफगानिस्तान जो है ये कह रही है कि बाबू अब हम वो अफगानिस्तान नहीं रहे जो लिबिल लिबिर क्या करते थे अब हमने जीतना सीख लिया है और इसके बाद गुड़्डू भहिया वाले स्टाइल में हमको चाहिए फुल इजट फुल इजट वही इजट जो आप इंडिया को देते हैं वही इजट जो वर्ड़कप से पहले आप पाकिस्तान बंगलादेश और शिलंका को दे रहे थे और हमको दीजट फुल इजट क्योंकि हम हैं नंबर दो ठोक के कह रहे हैं हाँ इंडिया वालों सार रहते थे नोड़ा में जहां हम बता रहे हैं यहीं पर बैटके सीखते थे और यहीं से सीख क्या हैं और विराट कोली की तरह चेज करने लगे हैं और अब एज़ा टीम हम हम चेज मास्टर टीम हो गए हैं विराट कोली होगा हैं लेकिन ज्या टीम हम चेज मास्टर हो गया हैं क्योंकि पाकिस्तान को अमने चेजर ने पढकिनी दी तब अतिहास रचा था पहली बार पाकिस्तान जो है वो 20 सालों में 275 प्लस चेस करवाते हा रहा था और आज तो हमने शेलंका को रॉम दिया है मतलब जिस तरह से पीटा है गुरु जी ने इनके कोच ने जोनातन ट्रॉट नाटालीस ओवर लिखाता है ब्लैक बोर्ड पे इनों ने बाबू ने ठोक दिया कहा उससे भी जल्दी हम ठोकेंगे हम यार 2.0 है अपडेटेड वर्जन है दो वर्ण जितनी तारीफ इस टीम के आप करेंगे उतना कम है क्योंकि ये टीम बड़ी बैलेंस टीम है और बेस पार्ट ये है कि जिस मेचियोरिटी के साथ इस टीम में प्लेयर्स ने रंचेस को पन्जाम दिया है वो कमाल है कमाल है रह्मनुला गुर्बाज जो इस टीम की जान है वो जब आउट होते हैं उसके बाद थोड़ा सा डाउट होता है क्यूंकि जीरो पर अगर आपका पहला विकेट गिर जाये तो फिर आप थोड़ा सा घुबराते हैं क्या हो सकता है लेकिन उसके बावजूद ये टीम जो है ये जबरदस परफॉर्म करती है और जिस ठहराफ के साथ इसके प्लेयर रन मनाते हैं चाहे वो इबराहिम जादरान हो रहमत शाह हो शहीदी कप्तान हो या फिर उमर जाई हो जिन्होंने पहले गेनबाजी में कमाल किया और बादने जो है वो कैसे आकर टिकता है ठहरता है और प्रेशर हटा कर जिता कर ले जाता है अगर आप बात करेंगे तो शायद 25th ODI Half Century कमाल की ये खिलाडी है मुझे काफी अच्छे लगे शहीदी काफी अच्छे लगे मुझे क्योंकि वो ठहरते हैं मैच जिता कर लोटते है और एक बहुत बड़ी काबलियत है और अजमतुल्ला की जतनी तारीफ की जाए ये कम है यार ये टीम में डम है और मुझे लगता है कि ये टीम अपने ड्रीम मूव्मेंट को अब यहां ये है लेकिन अफगानिस्तान ने उसको प्रेशर नहीं आने दिया वो सरपर नहीं लिया और जिस तरह से इनके कोच ने प्लानिंग की थी कि 10 ओवर में इतना 20 ओवर में इतना 50 रन 10 ओवर में 20 ओवर में 100 फिर 1500 फिर 200 और 48 में हम बना लेंगे वो टारगेट सबसे जादा जो इनको नुकसान हुआ शिरलंका को वो था तीशड़ा के तीर नहीं निकल ले थे मतलब वो जो गाना चलते ना चलाओ न न नैनों से बान दे तीशड़ा ने 10 ओवर ने 55 रन दी और ये तिंग वहीं से मैच पलट गये क्योंकि अगर आपके स्पिनर्स रिकेट नहीं निकाल पा रहे हैं तो फिर ऐसा टीम आप अच्छा नहीं कर सकते हैं और केवल मदुशंका जो थे वो कमाल थे मदुशंका के अलावा जितने भी लोग थे वो सब एवरेज गिनबाजी कर रहे थे और मैं पॉस्टनली बहुत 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 इंप्रेस हो अफगानिस्तान से क्योंकि इस टीम में दमखम तो है यार गिनबाजी इस टीम के हमेशा से जान थी एक सो अटावन मैच खेलें इस टीम ने अब तक जिसमें मुझे पता लगा कि एक सो पचास मैच जो है मुहमद नभी ने खेले किवल आठ मैच मिस किया है और हमको लगाया दादा आजम के जमाने से खेल रहे हैं नभी साब 38 साल के है गजब है राशत खान का आच सोवा मैच ताउर सोवा चैस जूईत के साथ अफगानिस्तान जो है पाकिस्तान तो होस्ट है लेकिन पाकिस्तान के अलावा इंग्लैंड और आपकी बंगलादेश येसी टीम जो है वो कौलिफाई नहीं करती निज़रा आए अब तक के हिसाप से क्योंकि जो नया रूल है उसके हिसाप से पाकिस्तान automatic qualify है hosting nation रहसे और बाकिस साथ जो top team होंगी वो qualify करेंगी तो जहां पर दो team है qualify नहीं कर रही है वहां पर अफगानिस्तान पांचवे rank पर है 6 points हो चुके है और बड़ी बात है कि तीन team हो को उसने रहा है और तीन team है जो है यह तीनो champion team है world champions को रहा है एक current world champion को एक पाकिस्तान को और तीसरी श्रिलंका को और दो team है तो Asian conditions में रहा है मैं I think यह बहुत बड़ी बात है आप श्रिलंका को या पाकिस्तान को एशिया में किसी दिन भी underestimate नहीं कर सकते है और हर अनसान यह मान कर बैठा था कि श्रिलंका और पाकिस्तान जो है परिशान करेंगी यह बड़ी team है लेकिन अफगानिस्तान ने जिस EAS के साथ match जीता 240 उन्होंने बनाये थे और 42 उन्होंने तीन wicket पर बना लिए पाकिस्तान ने खिलाफ 8 wicket से जीता I think इसकी तारीफ होनी जीता बहुत जबर्दस परफॉर्मेंस सारे खिलाडियों की and I think as a team they are superb आज इनके कप्तान शहीदी ने 2000 रन बनाये और उनको भी इस match के बास इंडिया पाकिस्तान की जो फैन से दोनों जश्ट बना रहे I don't know why Indian people are always happy to see Afghanistan grow अच्छा लगता इनको अफगानिस्तान के लोगों का upliftment चायद इतने संघर्षों से वो निकले हैं इतनी परिशानियों से घुज़रे हैं और उन परिशानियों को समझते हुए जिस जुझारूपना से वो लड़ते हैं I think वो एक जज़बा जो है लेकिन इस मैच में जीत के कई और भी हिरोते जैसे फजल अग फारूखी थे कमबाक कर रहे थे और घजब की गेंद बाजी की मैं फारूखी को हमेशा हाई रेट करता हूँ मैंने IPL में भी उनको हाई रेट किया था नसीम शान एक दो बार उनने छकाया है लेकिन आइटिंग वो बहुत अच्छे बॉलर है और विद ताइम वो बहुत डेवलप कर रहे है और दस ओवर में 34 रन 4 विकेट निकाले जो उन्होंने वो इस वर्ड कप में किसी भी अफगानी प्लियर का सेकेंड ओवर्ड कप में बेस्ट है और इस वर्ड कप में बेस्ट है दस ओवर 34 रन 4 विकेट और फास्ट वाली में तो बेस्ट है लेकिन जो बात मुझे स्टीम में सबसे अच्छी लगती है वो ये लगती कि यार इस टीम में एवरेट ये जो है वो 24-25 है मतलब जातर लड़के नए हैं राशत खान हुए, नवीन हुए फजल अख फारुखी हुए, मुझीवर रह्मान हुए या बल्लेबाजी में देख लिए जितने बल्लेबाज इनके पास है रह्मनुल्ला गुर्बाज हुए, अबराहिम जादरान हुए एक-दो उनके शहीदी कप्तान हुए जातर नए लड़के हैं और इनके पास अभी काफी करियर बाकी है और जो हैं भी जैसे मिडेज में भी जो हैं वो अभी भी 5-6 साल-7 साल खेल सकते हैं मैं यह सोच रहा हूँ कि अगर यह टीम इस वर्ड़कप में अच्छा कर रहे है तो जब नेक्स वर्ड़कप तक यह सारे खिलाड़ी मैचियर हो जाएंगे जब फास बॉलर जो है वो चार साल और एक्स्पिरियंस ले लेगा और प्रेशर का और IPL, PSL या बाकी लिक्स खेल लेगा तो उनकी maturity का level जो है वो unmatchable हो जाएगा यह टीम आने वाले सालों में अगर आपको बड़े टूनामेंट जीतते हुए नजर आती जैसे चैंपियंस टॉफी आ रही है या उसके बाद वर्ड कप है या कोई T20 वर्ड कप जीत जाएए सो मैं परसनली बिलकुल शौक नहीं होगा क्योंकि कमाल के टीम है मुझीबूर रह्मान आश्वर कमाल थे 10 ओवर 39 रन दो विकेट 73 गए वो 63 बॉल पे जबर्डस चेस किया और मैच फिनिश करके आए सो आइ तिंग ये सारी कॉलिटीज जो है ये बहुत मैटर करती है राशित खान सौबा मैच खेले थे एक ही विकेट मिला श्रिलंका में स्टार्ट कई लोगों को मिला था ने संका को स्टार्ट मिला कंवर्ट नहीं कर पाए कुसल मेंडिस जो है जब से कप्तान बने है बल्ला मानो खामोश हो गया उसके पहले जबर्दस खेले थे समर विक्रमा अच्छा खेले थे रन नहीं बना पाए सो उनकी अधाद है 2020 वाले स्टार्ट थे अस लंका को स्टार्ट मिला मैथ्यूस को स्टार्ट मिला तीश्रणा को स्टार्ट मिला लेकिन convert नहीं हो पाया यहाँ पर convert हुआ बाकि गेनबाजी में शोलंगा कुछ रहा नहीं लेकिन सवाल मेरा यह है कि क्या Afghanistan 2.0 सेमे फाइनल में जा सकती है